देखिए, इस वीडियो में हम begusarai लोकसभा सीट पर चर्चा करेंगे। begusarai लोकसभा सीट Congress पार्टी चाहती है कि begusarai से Congress का प्रत्याशी लड़े, Congress का प्रत्याशी kanhaiya kumar बने, लेकिन ये बात नामंजूर है Tejashwi प्रसाद यादव को। देखिए, एनडीए में सीट बंटवारा हो चुका है, begusarai बीजेपी लड़ रही है। चर्चा गिरिराज सिंह और राकेश सिन्हा का है। गिरिराज सिंह का टिकट अगर कटता है तो राकेश सिन्हा को टिकट मिल सकता है। एक और नाम उसमें जुड़ा हुआ है, बीहट के विकास वैभव। जी हां, आईपीएस विकास वैभव का नाम भी एनडीए की तरफ से, बीजेपी की तरफ से चर्चा में है। टिकट फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन इससे अधिक खलबली जो है वो mahagathbandhan में मचा हुआ है। mahagathbandhan में Congress पार्टी चाहती है कि उसे कम से कम 9 सीटें मिले, जिस पर tejashwi yadav अब लगभग तैयार भी हो चुके हैं। <clears throat> इसके अलावा 3 सीट पर वाम लड़ सकती है, तो 12 सीट जो है वो वाम प्लस Congress और बाकी जो 28 सीट है उस पर आरजेडी चुनाव लड़ सकती है। अब देखिए, begusarai इसलिए चर्चा का केंद्र बना हुआ है क्योंकि वहां से पूर्व में कॉमरेड रहे, वाम दल के नेता रहे, जेएनयू के पूर्व अध्यक्ष रहे kanhaiya kumar चुनाव 2019 में लड़ चुके हैं, हार भी चुके हैं। अब चर्चा इस बार फिर kanhaiya kumar की हो रही है क्योंकि begusarai भूमिहारों का गढ़ माना जाता है। begusarai वो लोकसभा सीट है जहां पर बिहार में सर्वाधिक भूमिहार वोटर हैं। मतलब जो आंकड़े बताए जाते हैं वो करीब 5 लाख के आसपास अकेले भूमिहार वोटर हैं, निर्णायक वोटर होते हैं और उस सीट पर Congress दावेदारी कर रही है। Congress चाहती है कि begusarai से इस बार Congress का प्रत्याशी उतरे। 2019 आपको याद होगा, kanhaiya kumar वाम की तरफ से लड़ गए थे, तनवीर हसन आरजेडी की तरफ से लड़ गए थे और गिरिराज सिंह अकेले करीब 6 लाख के आसपास वोट स्कोर करके लोकसभा जीत गए थे। tejashwi yadav और kanhaiya kumar की अदावत जो खुलकर सामने कभी नहीं आती है, मंच पर कभी नहीं दिखती है, लेकिन मन ही मन दोनों युवा नेताओं के बीच एक लकीर है जो मिटने का नाम नहीं ले रही है। tejashwi yadav नहीं चाहते हैं कि उनके सामने कोई युवा नेतृत्व बिहार में उभर सके, ये उनके राजनीति के लिए खतरा है और kanhaiya kumar वो खतरा बन सकते हैं। इसीलिए 2019 में जब कन्हैया ने नॉमिनेशन किया तो तनवीर हसन को तनवीर हसन को आरजेडी सिंबल देती है, चुनाव लड़वाती है, कन्हैया को हरा देती है और गिरिराज सिंह क्लीन स्वीप करके करीब 6 लाख के आसपास वोट स्कोर किए थे गिरिराज सिंह। तो इस बार गठबंधन है वाम दल, Congress और आरजेडी का। ऐसे में आरजेडी क्या झुकेगी kanhaiya kumar के नाम पे? हालांकि देखिए, kanhaiya kumar जो है उनकी चर्चा दिल्ली की भी एक सीट से चल रही है, लेकिन Congress चाहती है कि Kanhaiya begusarai से लड़े और इसके लिए एक और खबर आपको बताते हैं। राहुल गांधी जो हैं उन्होंने पर्सनली tejashwi yadav को इस पर कॉल भी किया है और इस पर बातचीत भी हुई है। राहुल गांधी भी चाह रहे हैं कि बिहार में Congress जो है वो मजबूत हो, Congress में एक सशक्त चेहरा आए, अखिलेश प्रसाद सिंह के साथ एक और बड़ा भूमिहार नाम जुड़े, वो नाम kanhaiya kumar का है, जिसके लिए पैरवी जो है वो राहुल गांधी भी कर रहे हैं tejashwi yadav से। आरजेडी को तय करना है कि begusarai का समीकरण क्या होगा, क्या begusarai जीतना है तो वहां पर एकमात्र एक गठ, एक प्रत्याशी उतरे kanhaiya kumar इंडिया गठबंधन की तरफ से, एनडीए की तरफ से लगभग तीन नामों पर चर्चा है जो मैंने आपको बताया, गिरिराज सिंह, राकेश सिन्हा और विकास वैभव, तीनों भूमिहार हैं, उनको टक्कर भूमिहार ही दे सकता है, वो भूमिहार kanhaiya kumar हो सकते हैं। तो ये समीकरण बनते हुए बिहार में दिख रहा है, लेकिन अभी तक tejashwi yadav ने इस पर हामी नहीं भरी है। tejashwi yadav का कहना है कि या तो वो सीट हम लड़ेंगे और अगर Congress लड़ रही है begusarai तो कोई दूसरा प्रत्याशी लाए। मतलब Kanhaiya Tejashwi को कल भी नामंजूर थे, आज भी नामंजूर है, भविष्य क्या होगा नहीं पता, लेकिन आज kanhaiya kumar tejashwi yadav को नामंजूर है, इसलिए Tejashwi अभी तक इस सीट को लेकर अपने पत्ते नहीं खोल रहे हैं। हो सकता है Kanhaiya लड़े Congress के टिकट पर, हो सकता है tejashwi yadav मान जाए, जिस तरह पप्पू यादव को लेकर पेच फंसा हुआ था, लेकिन अब वो पेच सुलझ गया है। उसी तरीके से kanhaiya kumar को लेकर भी Congress प्रयासरत है। Congress चाह रही है कि begusarai से Kanhaiya लड़े, एक कड़ा मुकाबला दे और हो सके तो ये सीट इंडिया गठबंधन के खाते में आ जाए। फिलहाल इस चर्चा में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।